Hello everyone, welcome to another class of daily maths dose. आज हम दो फंटास्टिक क्वेश्चंस करेंगे। चलो पहले आप क्वेश्चन देखिए फिर ट्राई करते हैं। ओके, ये दो क्वेश्चन है आपके सामने, ठीक है, आप कर सकते हैं, ठीक है, ट्राई कीजिए। चलो पहला क्वेश्चन है वैल्यू ऑफ टेन की पावर ट्वेंटी टू प्लस टेन की पावर ट्वेंटी अपॉन टेन की पावर ट्वेंटी। इसको, इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो देखिए क्या आता है, ठीक है। पहला क्वेश्चन ये। सेकंड क्वेश्चन है इफ़ टू की पावर, देखिए इफ़ टू की पावर nineteen ninety eight minus two की पावर nineteen ninety seven minus two की पावर nineteen ninety six plus two की पावर 1995, पूरे ईयर के ही नाम दे दिए, ठीक है, इक्वल टू के इंटू डॉट मतलब के इंटू के इंटू टू की पावर 1995। ओके, तो हमें के की वैल्यू इसमें निकालनी है। चलिए आप ट्राई करेंगे पहले। चलिए पहले आप क्या करेंगे, पहले आप थोड़ा वीडियो को पॉज करिए, फिर आप एक बार ट्राई कीजिए, देन उसके बाद मैं आपको बताता हूँ। ओके, तो चलिए करते हैं क्वेश्चन। ठीक है, क्वेश्चन नंबर वन करते हैं हम। मैं एक बार क्वेश्चन फिर से लिख लेता हूँ, ठीक है। तो क्वेश्चन है हमारा टेन की पावर ट्वेंटी टू प्लस टेन की पावर ट्वेंटी अपॉन है टेन की पावर ट्वेंटी, ठीक है। देखिए बहुत आसान क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा हमें सोचना है। क्या सोचना है, देखिए इसमें हम कुछ, देखो आइडेंटिटी अगर हम लगाने की सोचें तो देखिए प्लस की हमारे पास कोई आइडेंटिटी होती नहीं है, तो हम इसको और क्या तरीके से लिख सकते हैं। देखिए टेन की पावर ट्वेंटी टू को हम लिख सकते हैं टेन की पावर ट्वेंटी डॉट टेन की पावर टू, ठीक है, क्योंकि देखिए बेस यहाँ पर सेम है तो पावर जुड़ जाएंगी, तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं जैसे ये लिखा है, ठीक है, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं इन दोनों के बराबर, प्लस अब लिख देते हैं टेन की पावर ट्वेंटी। अब कुछ आइडिया आया आपको? अब बताइए, अब कुछ आपको आइडिया आया कि हम कैसे कर सकते हैं? यस, हमें क्या करना है, अब यहाँ से और यहाँ से कॉमन लेना है, ठीक है। देखिए टेन की पावर ट्वेंटी टू, ये टेन की पावर ट्वेंटी टू, सॉरी टेन की पावर ट्वेंटी और ये टेन की पावर ट्वेंटी, यहाँ से कॉमन ले सकते हैं, ठीक है। बाहर टेन की पावर ट्वेंटी को हम लिख लेते हैं, टेन की पावर ट्वेंटी कॉमन लगा दिया और यहाँ से ब्रैकेट लगा दिया। क्या बचा, टेन की पावर ट्वेंटी तो ये बाहर गया, यहाँ बचता है टेन की पावर टू प्लस, अब ये टेन की पावर ट्वेंटी तो बाहर चला गया तो इसकी जगह बचा वन, कुछ नहीं बचा तो वन अपॉन क्या बचा टेन की पावर ट्वेंटी, ठीक है। अब देखिए टेन की पावर ट्वेंटी और टेन की पावर ट्वेंटी कैंसिल आउट हो गया, क्या बचता है हमारे पास टेन की पावर टू प्लस वन। अब टेन की पावर टू, टेन की पावर टू का क्या मतलब हुआ, तो टेन की पावर टू का मतलब हुआ टेन इंटू टेन यानी hundred, ten into ten, ten into ten hundred plus one, answer will be one hundred one.
ओके, तो देखिए ये हमारे ऑप्शन में था, देख लेते हैं जरा ऑप्शन में था क्या, ये ऑप्शन में था टेन की, देखिए तो करेक्ट आंसर क्या हो गया हमारा 101। ओके, आपका आंसर आया, बताइए आपका आंसर क्या आया, करेक्ट आया? ठीक है, तो कमेंट आप कीजिए। ओके, अब करते हैं क्वेश्चन नंबर टू। ठीक है, क्वेश्चन नंबर वन हो गया, अच्छा था क्वेश्चन। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर टू करेंगे। देखिए ये थोड़ा सा आपको अजीब लग सकता है, लेकिन फिर भी जैसे आपने क्वेश्चन नंबर वन किया उसी प्रकार से क्वेश्चन नंबर टू भी कर सकते हैं। ठीक है, एक बार हम क्या करते हैं, इस क्वेश्चन को लिख लेते हैं। ठीक है, स्पेस हमारे पास ऊपर इतना नहीं है तो नीचे एक बार लिख लेते हैं। टू की power nineteen ninety eight minus nineteen ninety seven minus two की पावर नाइनटीन नाइन्टी। देखिए अगर यहाँ पे देखा जाए तो बेस सबके यहाँ पे टू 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 है, इक्वल में भी उतना ही है। ठीक है, हम क्या कर सकते हैं, यहाँ से कुछ कॉमन ले सकते हैं क्या? सोचो जरा, जैसे क्वेश्चन नंबर वन में किया हमने उसी तरह से कुछ कॉमन लिया जा सकता है क्या? बताओ, सोचो सोचो, कुछ ध्यान आया? हाँ बिल्कुल, टू की पावर nineteen ninety eight, ninety seven, ninety six, ninety five, इनमें से सबसे मिनिमम वैल्यू ले लेते हैं। तो मैं एक बार क्वेश्चन नीचे लिख देता हूँ। चलो मैंने अभी ये क्वेश्चन ऊपर से नोट कर लिया नीचे। ठीक है, अब यहाँ से देखते हैं टू की पावर यहाँ सबसे कम कौन सी है। देखो 1995 सबसे कम है। ठीक है, तो हम टू की पावर 1995 यहाँ पे क्या कर लेते हैं, कॉमन ले लेते हैं पहले क्वेश्चन की तरह। तो टू की पावर 1995 हमने लिख लिया, अब लगा देते हैं ब्रैकेट। तो देखिए यहाँ टू की पावर 1998 है, तो हम यहाँ क्या लिख सकते हैं, 95 में क्या प्लस किया जाएगा 98 हो जाए, तो टू की पावर थ्री। ठीक है, तो टू की पावर थ्री बचता है यहाँ पे। ठीक है, माइनस टू की पावर 1997 था, तो देखिए इसको हम क्या लिख सकते हैं 95 के संदर्भ में, टू की पावर टू बचेगा क्योंकि 95 कॉमन आएगी। ठीक है, माइनस यहाँ पे टू की पावर वन बचेगा। ठीक है, क्योंकि 1996 में क्या मल्टीप्लाई करें, क्या जोड़ें कि फाइव आ जाए, तो वन। ठीक है, इन दोनों को हम मल्टीप्लाई करेंगे तो इतना आ जाएगा, प्लस टू की पावर 1995 तो बाहर है ये, इसकी जगह कुछ नहीं बचा, यहाँ बचा वन इक्वल टू के डॉट टू की पावर 1995। ओके, अब देखो देखो इधर ब्रैकेट के बाहर टू की पावर 1995, उधर भी ब्रैकेट के बाहर के इंटू टू की पावर 1995। देखो ये पूरा का पूरा कैंसिल आउट हो सकता है। ठीक है, ये मल्टीप्लाई में, ठीक है, प्लस माइनस बीच में होता है या इधर प्लस माइनस होता तो नहीं कटता। अब क्या बचता है, टू की पावर थ्री, यानी टू की पावर थ्री का मतलब क्या हो गया, एट हो गया। Two into two into two कितना, एट, माइनस टू की पावर टू का मतलब फोर हो गया, माइनस टू की पावर वन मतलब टू रहा, प्लस वन इक्वल टू क्या बचता, इक्वल टू बचता है यहाँ पे के। ठीक है, ये के नहीं कटा था, ठीक है, सिर्फ टू की पावर नाइनटीन नाइनटी फाइव कटा था। अब इनको सॉल्व कर देते हैं, एट प्लस का है एट प्लस का है और वन प्लस का है, एट प्लस वन कितना हो जाएगा, नाइन हो जाएगा, और माइनस फोर माइनस टू कितना हो जाएगा, माइनस सिक्स हो जाएगा, ठीक है। दोनों सेम साइन है तो हमेशा जुड़ते हैं, अपोजिट साइन घटा देते हैं, साइन बड़े का लगाएंगे तो बड़ा तो दोनों ही माइनस के तो माइनस का लगा देते हैं, इक्वल टू के। तो हमारा आंसर कितना आ गया, नाइन में से सिक्स हम घटा देते हैं, ठीक है, तो नाइन में से सिक्स गए तो कितना बचा, थ्री, थ्री इक्वल टू के, यानी के की वैल्यू हमारी कितनी आ गई, के की वैल्यू हमारी आ जाती है थ्री, ठीक है, थ्री इक्वल टू के, यानी के की वैल्यू कितनी आ गई है, थ्री। अच्छा एक चीज, अगर ये स्टेप अगर आपको नहीं समझ में आई हो ना तो एक बार मैं फिर बता देता हूँ ये स्टेप। जैसे टू की पावर नाइनटीन नाइन्टी एट था ना, तो इसको हम क्या लिख सकते थे, नाइनटीन नाइन्टी फाइव में अगर तोड़ना है तो टू की पावर नाइनटीन नाइन्टी फाइव डॉट टू की पावर थ्री लिख सकते थे ना। देखो बेस अगर सेम है तो पावर जुड़ जाएंगी। तो इस वाली स्टेप को ना, एक मिनट में पेन चेंज कर लेता हूँ, आपको ज़्यादा सुविधा रहेगी। ये जो, ये जो स्टेप है ना, इसको हमने क्या लिखा, इसको हमने इस फॉर्म में लिख दिया है, ठीक है। कलर दूसरा ले लेता हूँ, देखो इसको मैंने इस फॉर्म में लिख दिया, ठीक है। अब ऐसे ही टू की पावर नाइनटीन नाइन्टी सेवन था, इसको भी हम क्या लिख सकते हैं, टू की पावर नाइनटीन नाइन्टी फाइव डॉट टू की पावर टू, क्योंकि देखो नाइनटीन नाइन्टी फाइव प्लस टू कितना, क्योंकि बेस सेम है, मल्टीप्लाई में बेस सेम अगर है तो पावर जुड़ जाती है, तो इसको क्या लिख देंगे, इन नाइनटीन नाइन्टी सेवन की जगह लिख देंगे नाइनटीन नाइन्टी फाइव डॉट टू की पावर टू, ठीक है। इस तरह से तो ये जुड़ जाएगा, ठीक है। अब मेरे ख्याल से आपको ये बात समझ में आ गई होगी, अगर किसी को ये डाउट रहा हो तो, ठीक है। तो आंसर कितना आ गया, के इक्वल टू थ्री, ठीक है। आंसर कितना आ गया, के इक्वल टू थ्री। देखिए अब देख लेते हैं जरा, ये ऑप्शन में था हमारे में, देखते हैं। तो देखिए के, के इक्वल टू थ्री ऑप्शन में है हमारे। ठीक है, आई होप ये सेशन आपको पसंद आया हो। Thank you.